Lord Amherst. Lord Amherst का कार्यकाल 1 अगस्त 1823 ई से 13 मार्च 1828 ई तक था। Lord Amherst के कार्यकाल में बर्मा, आधुनिक नाम म्यांमार का प्रथम युद्ध जो 1824 से 1826 ई के मध्य तक चला और इस युद्ध का अंत 24 फरवरी 1826 ई को यांडबू की संधि से हुआ। यांडबू संधि की प्रमुख शर्तें। एक एक अंग्रेजी रेजिडेंट रंगून, आधुनिक म्यांमार में में और एक बर्मा का राजदूत कलकत्ता में रहने लगा। दो, मणिपुर को स्वतंत्र राज्य घोषित किया गया। Lord Amherst के कार्यकाल 1824 ई में बैरकपुर का सैन्य विद्रोह हुआ था, जिसका मुख्य कारण भारतीय सैनिकों ने समुद्र के रास्ते रंगून जाने से इनकार कर दिया था। Lord Amherst ने 1826 ई में काम्बरमेयर के नेतृत्व में एक अंग्रेजी सेना भरतपुर, आधुनिक राजस्थान में भेजकर उस पर अधिकार कर लिया था। 1828 ई में Lord Amherst वापस इंग्लैंड चला गया और उसके स्थान पर नया governor general Lord William Bentinck को बनाया गया।